September we met.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT LOVERS 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइज। गाइज आज एक रिक्वेस्टेड टॉपिक पर रीडिंग कर रही हूँ मैं। आ, हमारे फैमिली मेम्बर ने रिक्वेस्ट किया था इस टॉपिक को, शायद बहुत पहले किया था, पर मैं, मुझे आज नज़र आया ये टॉपिक, तो इसी को आज कवर करने की कोशिश करते हैं। उनका क्वेश्चन ये था कि क्या, आ, उनका रिश्ता यानी कि आपका रिश्ता पहले जैसा हो पाएगा आपके पार्टनर के साथ, मतलब रिश्ता ठीक हो पाएगा, पहले जैसा रिश्ता बन पाएगा। और दूसरा सवाल था कि क्या ये रिश्ता शादी तक पहुंचेगा, ठीक है। तो आज इस दो टॉपिक पर मैं रीडिंग कर रही हूँ। पहले हम देखेंगे, क्योंकि शादी तक पहुँचने से पहले रिश्ते का ठीक होना ज़रूरी है, है ना। और रिश्ता ठीक हो गया तो क्या आप दोनों के भाग्य में मैरिज लिखा हुआ है, शादी लिखा हुआ है, जिससे आप प्यार करते हो, क्या उसी के साथ आपकी ज़िंदगी बीतेगी, आपका जीवन कटेगा, मैरिज होगी या नहीं, ठीक है। तो इन दो टॉपिक पर आज रीडिंग कर रही हूँ। पाइल सिलेक्शन में जो है पहला जो पाइल है, आपको अल्फ़ाबेट सेलेक्ट करना है और अपने पर्सन के नाम का पहला अक्षर ही सेलेक्ट करना है। और ऑप्शंस भी मैंने यहाँ पर रखे हुए हैं, तो आपकी मर्जी है आप कौन सा ऑप्शन पसंद करते हो उसी को आप सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। पहला जो पाइल है वो है B D F H J L N P R T V X और Z. B D F H J L N P R T V X और जेड, पाइल नंबर वन। और इसमें है रेड स्टोन, ये है रेड स्टोन गाइज, ठीक है। पाइल नंबर टू में है A C E G I K M O Q S U W और Y, A C E G I K M O Q S U W और वाई, ये है हमारा पाइल नंबर टू। और इसमें है white stone guys, white colour का स्टोन है। तो आप फटाफट से हो जाइए पॉजिटिव एनर्जी में और देखकर बताते हैं कि क्या आपका रिश्ता पहले जैसा ठीक हो पाएगा और क्या आप दोनों की मैरिज होगी, आप दोनों की शादी होगी, आप दोनों एक शादी के बंधन में बंध होगे या नहीं, ठीक है गाइज। आई होप आपने अपना पाइल सेलेक्ट कर लिया है। ये है हमारा पाइल नंबर वन, जिन्होंने भी सेलेक्ट किया B D F H J L N P R T V X और जेड। तो चलिए गाइज निकालते हैं कार्ड्स और देते हैं आपको आपके सवाल का जवाब। <clears throat> आप लोगों की कोई रिक्वेस्टेड टॉपिक है तो कमेंट करके बताया करो गाइज।
सेवन ऑफ वैंड्स आया है, पहले ही एनर्जी रिस्ट्रिक्शंस वाली निकल कर आई है, इग्नोरेंस वाली निकल कर आई है। वाह, तो पहला जो सवाल था उसका जवाब तो आपको मिल गया होगा। डेथ हमेशा रिबर्थ को दिखाता है, नए साइकिल को दिखाता है। पहले सवाल का जवाब मिल चुका है और नाइन ऑफ कप्स भी हमको मिल चुका है गाइस। क्या खूबसूरत एनर्जी है, beautiful. Five of wands, ace of swords और बॉटम में है क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, ठीक है, ये है क्वीन ऑफ सोर्ड्स। चलिए दूसरे डेक से भी हम ऐसे ही पांच कार्ड्स निकालेंगे। सवालों के जवाब मिलने हैं तो इतने में ही मिल जाएगा गाइस, ठीक है, इतने कार्ड्स में ही मिल जाएगा आपको आपके सवाल का जवाब। अगर किस्मत में लिखा है एक होना, अगर किस्मत में लिखी है आपकी मैरिज इनके साथ, तो होकर ही रहेगी और इतने कार्ड्स में ही निकल कर आ जाएगा, ज़्यादा कार्ड्स की ज़रूरत नहीं है। रीडिंग को लास्ट तक देखिए गाइज, मैं यूनिवर्स की तरफ से भी मैसेजेस निकालूंगी, ठीक है, क्योंकि इस टॉपिक पर उनकी मर्जी ज़रूरी होती है, ऊपर वाले की मर्जी ज़रूरी ज़रूरी होती है, उनका गाइडेंस ज़रूरी होता है, इसीलिए लास्ट तक देखिए रीडिंग। क्या आपका रिश्ता पहले जैसा ठीक हो पाएगा? क्या आप दोनों की शादी होगी? King of Cups, Five of Cups, Magician, wow, Knight of Swords, sorry, Six of Swords, one more, Page of Cups और बॉटम में जस्टिस की एनर्जी निकल कर आई है, ठीक है।
तो चलिए गाइस, आपको देते हैं आपके सवालों के जवाब। पहले इन कार्ड्स की रीडिंग करूंगी, उसके बाद मैं ऑरेकल कार्ड से भी एनर्जीज निकालूंगी, ठीक है। तो साइन और एलिमेंट में आपको नजर आ ही रहा होगा आज की रीडिंग में लिब्रा और स्कॉर्पियो की एनर्जी बहुत ही मस्त निकल कर आई है, ज़बरदस्त निकल कर आई है। इसके अलावा एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। उसके बाद कप्स की एनर्जी है, यानी कि वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। फायर साइन है लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु और मेष राशि। यही साइन और एलिमेंट्स मेजर यहाँ पर निकल कर आए हैं गाइस। तो क्या आपका रिश्ता पहले जैसा खूबसूरत बन पाएगा? पहले इस टॉपिक पर मैं रीडिंग आपको देती हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं गाइस, आपके और आपके पर्सन के बीच में जो रिलेशनशिप है वो बहुत मुश्किलों भरी है। आपको ये आ, सुनना होगा, क्योंकि सच्चाई भले ही कड़वी क्यों ना हो, पर सुनने की ज़रूरत है, समझने की ज़रूरत है, है ना। आप दोनों के बीच में रिलेशनशिप अभी नज़र आता है झमेलों से भरा हुआ रिश्ता, you know, ignorance से भरा हुआ रिश्ता, जहाँ पर रुकावटें बहुत है, क्योंकि पहला ही कार्ड जो है सेवन ऑफ वैंड्स का निकल कर आया है, जो बता रहा है कि अभी जो है रिलेशनशिप में आप दोनों एक नहीं हो पाए, जिसके वजह से दो में से एक पार्टनर जो है दूसरे को इग्नोर कर रहे हैं या फिर अपने से दूर करने की कोशिश कर रहे हैं, ब्लॉकेजेस खड़ी कर रहे हैं। ब्लॉकेजेस आप दोनों के रिलेशनशिप में है। ध्यान दीजिए, आज की जो रीडिंग है आप दोनों के ही बारे में मैं कर रही हूँ। यहाँ पर पर्टिकुलरली सिर्फ आपके पर्सन की एनर्जी नहीं, बल्कि आप दोनों के ही बारे में मैं बता रही हूँ कि आप दोनों के रिश्ते का स्टेटस क्या है, क्या चल रहा है आप दोनों के रिश्ते में और किस वजह से ये रिश्ता टूटा है। तो सबसे पहले बहुत ज़्यादा देखिए, अभी लग रहा है कि आ, आपके पार्टनर और आप में जो है ढंग से जो है कम्युनिकेशन भी नहीं हो रहा, आप दोनों मिल भी नहीं पा रहे हो, आप उनको कुछ एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो, वो आपको कुछ एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो। यानी कि अगर कोई बंदा या बंदी आपको अपने से दूर कर रहा है तो उसके पीछे ज़रूर कोई ना कोई वजह तो होगी, बेवजह कोई कुछ करता नहीं है। और मुझे आप दोनों के रिलेशनशिप में नज़र आ रहा है कि पास्ट में और शायद अभी भी बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। मुझे लग रहा है कि आप, आप अगर इनसे कम्युनिकेशन कर रहे हो ना, अगर आप दोनों की बातचीत अगर कुछ हद तक हो रही है तो उसमें भी आप दोनों की लड़ाइयाँ हो जाती है, आप दोनों के झगड़े हो जाते हैं, डिस्प्यूट्स हो जाते हैं, एक दूसरे का हो सकता है कि आप लोग ब्लेम कर रहे हो, दोष लगा रहे हो कि तुम्हारे वजह से हुआ ये, वो शायद आपको कह रहे कि तुम्हारी वजह से हुआ है। तो कुछ ना कुछ लड़ाइयाँ, झगड़े, कॉन्फ्लिक्ट्स अभी आप दोनों के बीच में चलता हुआ मुझे नजर आ रहा है। और ये पास्ट की भी एनर्जी हो सकती है कि पास्ट में ऐसा कुछ हुआ जिसके वजह से अभी जो है एक दूसरे को आप लोग जो है बिल्कुल दूर दूर किए हुए हो, एक दूसरे के साथ नहीं हो, एक दूसरे को जो है बिल्कुल you know अपने से अलग रख, रखने की कोशिशें यहाँ पर जारी है, ऐसा नजर आता है। तो इसके पीछे की वजह क्या है, आखिर किस वजह से जो है आप दोनों के बीच में इतना मनमुटाव, भेदभाव, इतना ज़्यादा ह्यूमिलिएशन, इतना तकलीफ क्यों हुआ, इस रिश्ते में क्या हुआ? तो मैं आपको बता दूंगा, इस बॉटम में रूल कर रहा है क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। वाओ, व्हील ऑफ फॉर्चून भी नजर आ गया। तो बॉटम में नजर आ रहा है गाइस कि आप दोनों के रिलेशनशिप में सबसे बड़ा जो इश्यू है, सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो फैमिली को लेकर यहाँ पर नजर आती है मुझे, ठीक है, जिसके वजह से ही दो में से एक पार्टनर जो है अलग हुआ है। फैमिली के प्रेशर की वजह से, मदर की प्रेशर की वजह से, या फिर कास्ट धर्म जो भी होता है, है ना, कल्चर डिफरेंस हो गया, लैंग्वेज का डिफरेंस हो गया, पैसे रुपये का डिफरेंस हो गया, सोसाइटी का डिफरेंस हो गया, तो इन सारे डिफरेंसेस की वजह से ही मुझे लगता है कि एक पार्टनर जो है पीछे हट गया, बैकआउट किया गया है, ठीक है। और मदर ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। मुझे लगता है कि इनकी मदर को आप पसंद नहीं हो, आ, सुनने में थोड़ा बुरा लग रहा होगा पर ये सच्चाई है, या फिर ये वाइस वर्सा भी हो सकती है कि आपकी मदर को या आपकी फैमिली को आपके पर्सन पसंद नहीं है, है ना। तो कुछ ना कुछ डिफरेंसेस यहाँ पर नज़र आया है। क्वीन ऑफ सोर्ड्स बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन पर है। ये एक ऐसी एनर्जी है ना जो, जो आ, मतलब ऐसी एनर्जी में ये क्वीन ऑफ सोर्ड्स बैठी हुई है ना, जो हुक्म चलाती है, जो आपके पार्टनर को कंट्रोल करती है, जो आपके, आपके पार्टनर भी जो है बिल्कुल इनके, इनके बातों के खिलाफ नहीं जा सकते, इनके उसूलों के खिलाफ नहीं जाते, परिवार के उसूलों के खिलाफ नहीं जा सकते। तो कहीं ना कहीं दबाव और प्रेशर मुझे जो है आप दोनों के रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है गाइज। और ये फाइव ऑफ सोर्ड्स भी यहाँ पर आया है जो ये बता रहा है कि कुछ ना कुछ अगर फैमिली इश्यूज नहीं है तो कुछ ना कुछ बाहर का कुछ आउटसाइडर्स लोगों की, you know, जो बाहर के लोग होते हैं उन्होंने जो है आप दोनों के बीच में जो है गहरी दुश्मनी पैदा करवा दी, या उन लोगों ने आप दोनों के बीच में झगड़े करवा दिए, या फिर कुछ ना कुछ तो ऐसा हुआ है जिसके वजह से मतलब बाहर के लोगों का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा आप दोनों के रिलेशनशिप में मुझे नजर आ रहा है पाइल नंबर वन। अब देख लेना कि क्या ये कंडीशन है या नहीं है, या फिर कुछ और बात है, क्योंकि यहाँ पर जो निकल कर आई है वो यही निकल कर आई है कि दूसरों की वजह से ही इनकी प्रोफेशनल लाइफ या पर्सनल लाइफ या फैमिली लाइफ इसके वजह से या फ्रेंड्स के वजह से, है ना, आप दोनों के बीच में बहुत हद तक तकरार या दीवार खड़ी हुई है। तो इसी वजह से आज ये इंसान जो है आपको हो रहा, हो सकता है कि आपको इग्नोर कर रहे हैं, है ना, अपने से दूर कर रहे हैं, और इसी वजह से ये रिश्ता कहीं ना कहीं डेथ भी हुआ है, इस रिश्ते का अंजाम जो है ख़त्म हुआ है, ठीक है, बुरी तरीके से रिश्ता ख़त्म हो चुका है, ऐसा नज़र आता है। अब अगर मैं यहाँ पर आप दोनों की ही एनर्जी, क्योंकि मैं, मैं मैंने पहले ही कह दिया है कि आज मैं रीडिंग आप दोनों के ही रिश्ते के बारे में कर रही हूँ कि क्या ये रिश्ता, मैं ये नहीं कह रही कि क्या आपके पर्सन रिश्ते को ठीक करेंगे, मैं ये कह रही हूँ कि आपका और इनका रिश्ता क्या पहले जैसा हो पाएगा, क्या ठीक हो पाएगा, ये पहला सवाल है। तो मैं आपको बता दूंगा इसकी यहाँ पर एनर्जीज जो निकल कर आई है फाइव ऑफ कप्स और किंग ऑफ कप्स, इन दोनों कार्ड्स को अगर आप देखो, देखोगे ध्यान से तो आप दोनों ही मुझे बहुत ज़्यादा मायूस नजर आ रहे हो। दोनों के ही दिल में देखिए बहुत प्यार है एक दूसरे के लिए, फीलिंग्स है एक दूसरे के लिए, पर एक्सप्रेशन नहीं है, मतलब दिखाया नहीं जा रहा, उसे जो है छुपाया जा रहा है, अपने प्यार को ना जो है बत, बताने की कोशिश यहाँ पर नहीं हो रही है। यहाँ पर क्या हो रहा है, बिल्कुल ऑपोजिट चीज़ें चल रही है कि प्यार मन में होते हुए भी इनको जो है दिखाया नहीं जा रहा, दूर किया जा रहा है, अपने आप को भी दूर कर रहे हैं, आपके पोर्शन आपको भी जो है रोक रहे हैं अपने पास आने से। तो फीलिंग्स का होना, इसका मतलब ही यही है कि फीलिंग्स है पर कहीं ना कहीं प्रेशर है, और प्रेशर की वजह से ही ये इंसान जो है ये सारी हरकतें कर रहे हैं। आपके, आपको जो है टोटल इन्होंने इग्नोर मारा है, तो टोटल जो है आपसे ये इंसान दूर हो रहे हैं या दूर होने का दिखावा कर रहे हैं, पर बहुत ज़्यादा इमोशंस फीलिंग्स यहाँ पर मन में जो है मुझे आप दोनों के ही एक दूसरे के लिए नजर आई है गाइज। तो ये कार्ड रीडिंग में आए तो आप समझ लो कि प्यार खोया नहीं है, प्यार बस दूर हुआ है, चंद पलों के लिए दूर हुआ है, कुछ पलों के लिए, कुछ परेशानियों की वजह से, सिचुएशन की वजह से प्यार अभी दूर हुआ है, खोया नहीं है। They are not lost, समझ रहे हो, love is still there. Five of cups को देख लो, कितनी बेचैनी है, मायूसी है, है ना, दिल में दर्द है, एक बहुत ज़्यादा जो है दर्द वाला एनर्जी होता है फाइव ऑफ कप्स की। प्यार नहीं तो कुछ नहीं, समझ रहे हो, प्यार नहीं ज़िंदगी में तो कुछ भी नहीं है। इस तरीके के सिचुएशन में या कंडीशन में आप और आपके पर्सन यहाँ पर मुझे नजर आ रहे हो गाइज, यानी कि खुशी खुशहाली नहीं है, हैप्पीनेस नहीं है चेहरे पर, दिल में सुकून नहीं है, ढूंढ रहे हैं, तलाश रहे हैं पर मिल नहीं रहा। और इसमें आपके पर्सन ने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है कि ढूंढने की बजाय, you know, आकर बताने की बजाय ये आपको और भी ज़्यादा इग्नोर कर रहे हैं, और प्रेशर यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट जो है रूल कर रहा है बॉटम ऑफ द डेक में। इस प्रेशर की वजह से ही आपको सेवन ऑफ वैंड्स का सामना करना पड़ रहा है पाइल नंबर वन, यानी कि आपके कॉल्स को नहीं उठा रहे, मैसेज का रिप्लाई नहीं कर रहे हैं, आपसे मिलने नहीं आ रहे हैं, आपसे बेरुखी से पेश आ रहे हैं आपके पर्सन। तो रिलेशनशिप का स्टेटस अभी एकदम बिल्कुल ख़त्म हो गया है, बिल्कुल इसमें इसी वजह से शायद ये सवाल भी आया था कमेंट में कि क्या इस रिश्ते की शुरुआत पहले जैसी होगी, क्या पहले जैसा ठीक हो पाएगा ये रिश्ता, है ना। तो देख लीजिए, मैं आपको बता दूंगा इसके बावजूद इसके कि परेशानियाँ बहुत हैं, बावजूद इसके कि लोग बहुत हैं आप दोनों के बीच में जो नहीं चाहते कि आप दोनों के रिश्ते की फिर से शुरुआत हो, आपके पर्सन फिर से जो है इस सेवन ऑफ वैंड्स के एनर्जी से निकल कर आपका हाथ थामे या आपको आपके पास वापस आ जाए। तो लोगों ने बहुत यहाँ पर रोल प्ले किया है आप दोनों का अलग करवाने का, पर ऊपर वाला बिल्कुल इनके खिलाफ है। You know, जो लोग आप दोनों को दूर कर रहे हैं, ऊपर वाले ने बिल्कुल इसके विपरीत सोच रखा है आप दोनों के रिलेशनशिप के लिए, यानी कि इनको जो करना है करने दो। बहुत ज़्यादा आप दोनों को ना, दोनों को ही, आपको और आपके पर्सन दोनों को ही एक लड़ाई लड़नी है, एक जंग लड़नी है यहाँ पर इन लोगों के खिलाफ जो आप दोनों को जो है अलग करवाने की कोशिशें यहाँ पर कर रहे हैं। तो ऊपर वाला जो है आप दोनों के साथ में है, आप दोनों के फेवर में है, क्योंकि देखिए डेथ का कार्ड आया है जो बता रहा है कि अभी तो ये लोग जीत गए, जो थर्ड पार्टी कनेक्शन आप दोनों के रिलेशनशिप में नजर आई है, अभी तो उनकी जीत हुई है, पर यहाँ पर जो अल्टीमेट जो विनिंग पोजीशन है ना, जहाँ पर जो फैसला आना है वो ऊपर वाले का आना है, यानी कि आ, तुम अभी जितना भी जोर लगा लो, ठीक है, तुम अभी जितनी कोशिशें कर लो, तुम्हारी कोशिशें अभी रंग ला रही है, लेकिन फाइनल जो अल्टीमेटम है, फाइनल जो जस्टिस है, फाइनल जो जजमेंट है, वो तो मेरा ही है। मेरे खिलाफ तुम लोग अभी जा सकते हो पर बाद में नहीं जा सकते। यानी कि ऊपर वाले ने ही कह दिया है कि ट्रांसफॉर्मेशन इस रिश्ते में होनी है, बदलाव इस रिश्ते में आना है, आप दोनों को जो है फिर से रिकनेक्ट होना है अभी, क्योंकि अभी देखिए डिस्कनेक्ट आप लोग हो रखे हो, है ना, आप दोनों अभी बिल्कुल जुदा हो गए हो, अलग हो गए हो, रिश्ते में कोई उम्मीद नहीं है, रिश्ते में कोई होप नहीं है, पर ऊपर वाले ने एक देखिए उम्मीद की किरण हमको भेजी है और ये कह रहे कि ये रिश्ता फिर से रिस्टार्ट होगा, नया जन्म होगा इस रिश्ते का, पुनर्जन्म जिसे हम कहते हैं ना, वो जन्म जो है इस रिश्ते का होगा और बहुत सारी चीजें उसके बाद बदलनी स्टार्ट हो जाएगी। You know कि मतलब जो भी जो भी आप दोनों के बीच में ऑब्स्टेकल्स है, रुकावटें हैं, जो भी अगर आपके पोर्शन में ईगो भी है, घमंड भी है, है ना, तो ये सारी चीजें खत्म हो जाएंगी, प्रॉब्लम्स जड़ से खत्म हो जाएंगी आपके रिश्ते की और एक नए ढंग से जो है आप दोनों के रिलेशनशिप की शुरुआत होगी। देखिए दूसरा कार्ड यहाँ पर अब नए, क्या ये रिश्ता फिर से पहले की तरह ट्रैक पर आएगा, पहले की तरह रिश्ता बनेगा, पहले की तरह आप दोनों का रिश्ता खूबसूरत हो पाएगा या नहीं, तो देख लीजिए एस ऑफ सोर्ड्स आया है। अब ये कार्ड बता रहा है कि जीत हासिल होगी, आप दोनों के रिलेशनशिप में एक नई बिगनिंग होगी, ब्रांड न्यू बिगनिंग होगी और इस इस रिबर्थ के बाद होगी। कहने का मतलब है साइकिल है, सिंपल सा बात है, जब भी डेथ का कार्ड आता है आप दोनों के बीच में कर्मा काम कर रहा है, आप दोनों का जो है फॉर्च्यून जो है ना अभी अभी मिस फॉर्च्यून हो गया है, वो फॉर्च्यून जो है वो किस्मत जो है फिर से फिर से एक टर्न लेने वाली है, एक घुमावदार मोड़ पर आप दोनों का रिलेशनशिप है और इसके बाद ही ट्रांसफॉर्मेशन बदलाव के बाद ही जो है इस रिश्ते में एक जान आने वाली है, इस रिश्ते में जो है एक कदम आप बढ़ने वाले हो, एक कदम आपके पार्टनर बढ़ने वाले हो और हंड्रेड परसेंट जो है रिलेशनशिप स्टार्ट होकर ही रहेगी पाइल नंबर वन, इसमें कोई डाउट नहीं है। पहले सवाल का जवाब आपको आई I hope मिल चुका है गाइस। देखिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स और पेज ऑफ कप्स भी आया है। सिक्स ऑफ सोर्ड्स बता रहा है कि ये इंसान दूर हो गया है अभी आपसे, ये लहरों को दिखाता है, आप दोनों के रिश्ते में हुए तूफान को दिखाता है, बर्बादी को दिखाता है कि तूफान का सामना दो में से एक इंसान नहीं कर पाया, यानी कि हिम्मत नहीं कर पाया, रिश्ते को बचाने की कोशिश नहीं कर पाया, रिश्ते को डूबने से पहले ये इंसान क्या कर गया कि भाग ही गया, मतलब रिश्ता छोड़कर चला ही गया। और ये भी कार्ड बताता है कि किसी और के बहकावे में आकर, किसी और के की बातें सुनकर, सिचुएशन का सामना नहीं कर पाने की वजह से, ज़्यादा ज़्यादा इनका दिमाग हद से ज़्यादा खराब होने की वजह से, you know situation को हैंडल नहीं कर पाने की वजह से ये इंसान जैसे चला गया आपकी ज़िंदगी से और रिश्ते रिश्ता टूटा भी इस वजह से है। अगर ये उस वक्त जो है डटकर सामना करते, आपका साथ देते, परिवार के खिलाफ या जो भी प्रॉब्लम है आप दोनों के बीच में उसके खिलाफ अगर ये इंसान उस वक्त चला जाता तो उस वक्त आपका साथ अगर ये दे पाता तो रिश्ता इस तरीके से ख़त्म नहीं होता गाइस, ठीक है। पर अभी देखिए ये कार्ड रिवर्स एनर्जी है, ठीक है। जब भी ये यहाँ पर आता है तो रिवर्स एनर्जी में ये दिखता है कि जैसे गया है वैसे ही यूनिवर्स इनको वापस आपकी तरफ बहा कर लेकर आ रहा है, मतलब इनको ना वापस ऐसी लहरों में ये इंसान घूम जाएगा या डूब जाएगा ना कि किनारा इनको आपके पास ही आकर मिलना है, आपके ही किनारे पर इस, इस इंसान को आकर रुकना है। यानी कि ये इंसान वापस ट्रैवल बैक कर रहा है, ये इंसान वापस जो है आपकी ज़िंदगी में आ रहा है। They are travelling back in your life. अगर दूर भी बहुत ज़्यादा हो गया है तो जो भी ऑब्स्टिकल्स यहाँ पर है, जो भी रुकावटें यहाँ पर चाहे लोग खड़ी कर रहे हैं, चाहे आपके पार्टनर ने खड़ी की है, चाहे इनके ईगो ने खड़ी की है, जो भी है उसे जो है ऊपर वाला जो है अब ख़त्म कर रहा है, हटा रहा है आप दोनों के रिलेशनशिप से, और एक ब्रांड न्यू बिगनिंग आप दोनों के बीच में होती हुई नजर आई है। आप दोनों ही एक दूसरे के लिए फुल ऑफ कप्स हो, यानी कि यहाँ पर जो नाइन ऑफ कप्स आया है ना, ये बता रहा है कि अधूरापन है, है ना। ये विश फुलफिलमेंट का कार्ड होता है नाइन ऑफ कप्स, यानी कि अधूरापन है। देखिए यहाँ पर पाँच की एनर्जी, यहाँ पर नौ की एनर्जी आई है, यानी कि कुछ कप्स तो खाली है अभी भी आपकी ज़िंदगी में भी। भले ही बहुत अच्छे लोग क्यों ना आ जाए, बहुत पैसे वाले लोग आपको प्रपोज क्यों ना कर दे, बहुत खूबसूरत लोग आपको क्यों ना प्रपोज कर दे, कहीं ना कहीं आपको भी लगता है कि नहीं यार कुछ तो कमी है, कुछ तो ऐसी चीज़ है जिससे मैं खुश नहीं हूँ, मैं खुश नहीं हो पा रही हूँ, मेरा मन जो है उदास है अभी भी। तो वो कब जो है ना ही आपका भर पा रहा है, ना ही आपके पार्टनर का भर पा रहा है, यानी कि आप दोनों ही एक दूसरे की इच्छा हो, आप दोनों ही एक दूसरे की विश हो, आप दोनों ही एक दूसरे को मांग रहे हो, आप दोनों ही एक दूसरे को पाना चाहते हो। तो विश फुलफिलमेंट यहाँ पर चल रही है। आप और आप आपके पार्टनर जो है दोनों ही एक दूसरे के साथ वापस आने की यहाँ पर ख्वाहिशें रख रहे हो, पर लोगों ने यहाँ पर कुछ बैंड बजाया हुआ है। यहाँ पर लोगों की, बाहर के लोगों की ही एनर्जी है। फैमिली को मैं क्या बाहर वाला कहूँ गाइस, पर फैमिली के साथ साथ बाहर की भी कुछ सिचुएशन है जिसकी वजह से आप दोनों की ये इच्छाएं पूरी नहीं हो पाई है और आप दोनों ही लगे हुए हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो कि कुछ ऐसा हो जाए कि हम दोनों के बीच की तकरार ख़त्म हो जाए, हम दोनों के बीच की दीवारें टूट कर गिर जाए, हम लोगों के खिलाफ जो लोग खड़े हैं वो लोग मान जाए, वो <clears throat> मतलब इन्होंने सेक्रीफाइस ही किया है गाइस, ठीक है। आपने आपको जब जो है अपना प्यार सेक्रीफाइस करने पर मजबूर इनको इनको जो है करवाया गया है, इनकी अपनी इच्छा से ही ये सारी चीज़ें नहीं हुई है। यहाँ पर किंग ऑफ कप्स यहाँ पर जो है इतने स्ट्रांग पोजीशन पर है जो बता रहा है कि प्यार अभी भी है, प्यार खोया नहीं है। लोगों ने बहुत कोशिशें की है आप दोनों को अलग करवाने की, पर प्यार मन से कोई कैसे अलग करवा सकता है, क्योंकि ऊपर वाला ही जानता है, है ना, कि इनको तो हमें फिर से एक करवाना है, मिलवाना है, एक बनाना है। तो फिर जो है लोगों को कोशिशें कर लेने दो, है ना। <laughs> जितना कोशिश करना है, एड़ी चोटी का जोर लगाना है, लगाने दो, क्योंकि अल्टीमेट जो है लाठी तो मेरी ही पड़नी है, है ना। यहाँ पर जन्म तो फिर से इस रिश्ते का होना ही है। तो विश फुलफिलमेंट यहाँ पर जो है आप दोनों एक दूसरे को कर रहे हो। अब देखिए आप दोनों का कनेक्शन कैसा है ये भी मैं बता देती हूँ। मैजिशियन का कार्ड आया है, ये एनर्जी बता रही है कि अनकंडीशनल लव है, एक दूसरे के लिए भरपूर अट्रैक्शन है, एक दूसरे को पाने की चाहत है। दो जो है मैनिफेस्टेशन को लेकर दो एनर्जी, नाइन ऑफ कप्स और मैजिशियन का कार्ड आया है। ये कार्ड बता रहा है कि एंजल और यूनिवर्स आप दोनों को ना भूलने नहीं दे रही है, ना आपके पार्टनर आपको भूल पा रहे हैं, ना आप इनको भूल पा रहे हो। तो दोनों ही जो है एक दूसरे की ख्यालों में इतना ज़्यादा खोए हुए हो, यादों में इतना ज़्यादा खोए हुए हो। और मैनिपुलेशन का भी कार्ड होता है, you know कि मैनिपुलेट, मैनिपुलेट भी बहुत किया गया है आपको, you know, या फिर हो सकता है कि इस रिश्ते में मैनिपुलेशन बहुत ज़्यादा हुई है। मैं कहती रहती हूँ ना, जब, जब भी फैमिली का इश्यू आता है तो मैं क्या कहती हूँ कि रोना धोना, आंसू दिखाकर, कस्में वादे देकर, मैंने मेरे मुँह से आपने ये वर्ड्स बहुत बार सुने हैं। तो ये मैनिपुलेशन का भी कार्ड होता है। तो हो सकता है कि बहुत ज़्यादा इस तरीके की कस्में वादे देकर भी आपके पार्टनर को आपसे जुदा होने पर मजबूर किया गया है। पर ये लोग ये भूल गए हैं कि आप दोनों का कनेक्शन तो जो है एंजल के बदौलत बना हुआ कनेक्शन है, ऊपर वाले की मर्जी है आप दोनों का कनेक्शन, है ना। तो ऐसे में जो है लोग जितना कोशिश कर ले, है ना, जिंदगी से दूर करवा सकते हैं पर दिल और दिमाग से निकाल नहीं सकते। तो वही मैग्नेटिक अट्रैक्शन और कनेक्शन, बहुत स्ट्रॉन्ग केमिस्ट्री आप दोनों के बीच में है, जो, जो चुंबक की तरह आप दोनों एक दूसरे को खींच रहे हो, अट्रैक्ट कर रहे हो। और इसी वजह से फाइव ऑफ कप्स भी यहाँ पर आया है कि कितना मिसिंग वाली एनर्जी है, याद वाली एनर्जी है, भुला नहीं पाने वाली एनर्जी आप दोनों की ही यहाँ पर नजर आई है। तो गाइस देखिए पेज ऑफ कप्स यहाँ पर आया है और साथ में जस्टिस, ओ थ्री ऑफ सोर्ड्स भी है देखिए यहाँ पर। तो पेज ऑफ कप्स ने क्या बताया है कि बिगनिंग के बाद जो है आपके पर्सन की तरफ से कुछ ऑफर्स यहाँ पर आने वाले हैं। यहाँ पर आपको किसी भी तरीके का छोटा मोटा ऑफर आपको मिलने वाला है, ठीक है। गुड न्यूज़ आपको इनकी तरफ से मिलने वाली है। आपके, आपको कुछ बेहतर सुनने को मिलने वाला है या कुछ बेहतर सुनाने को जो है मिलने वाला है। तो इस ऑफर्स के लिए आपको तैयार होना है। साथ ही साथ लिब्रा की एनर्जी, जो जस्टिस का कार्ड आया है वो ये बता रहा है कि जस्टिस आपकी तरफ, अ, जो है सर्व होगा। इस इंसान को ऐसा कुछ करना होगा जिससे आपको न्याय मिले, क्योंकि अभी जो है आप पीड़ित हो, आप विक्टिम हो, इस रिलेशनशिप में आप विक्टिम हो क्योंकि आपको जस्टिस नहीं मिला है। और साथ ही साथ आपके पार्टनर भी विक्टिम है यहाँ पर, क्योंकि उनको भी जो है उनकी मर्जी के खिलाफ जाने पर मजबूर किया गया है। खा-, कान खोलकर ध्यान से सुनो मेरी इस बात को कि ये इंसान अपनी मर्जी से बिल्कुल नहीं गया है गाइस, इस इंसान को आपसे दूर होने के लिए मजबूर किया गया है। तो यहाँ पर आप, आप और आपके पार्टनर दोनों ही विक्टिम मुझे नजर आते हो, पीड़ित मुझे नजर आते हो। किसी और ने जो है आप दोनों के खिलाफ जो है इनजस्टिस किया है, पर आपको जो है <clears throat> नजर आता है कि आपके पर्सन ने आपके साथ ऐसा किया है, क्योंकि आ, क्योंकि आपको पीछे की स्टोरी नहीं मालूम कि बिहाइंड द सीन फैमिली के अंदर, इनकी लाइफ के अंदर क्या चल रहा है, आप उस, उस चीज़ को समझ नहीं पा रहे हो। तो आप डायरेक्ट जो है दोष अपने पार्टनर को लगा देते हो कि इस इंसान ने मुझे, मुझ पर अन्याय किया है, अगर इनमें हिम्मत नहीं थी तो इन्होंने मेरे साथ प्यार क्यों किया, मेरे साथ वादे क्यों किए। तो आपका ये डायरेक्ट ब्लेम लगाना भी जायज़ है, है ना, क्योंकि आपने बहुत कुछ सहा है, बहुत कुछ भुगता है, पर ऊपर वाले ने कहा है कि जस्टिस विल बी सर्व्ड, यहाँ पर जो है न्याय मिलेगा, आप दोनों को ही इंसाफ मिलेगा, आप दोनों का ही रिकॉन्सिलेशन होगा। तो घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है गाइज, बस इस साइकिल को यहाँ पर खत्म होने दो और रिबर्थ का आप दोनों को इंतजार करना है। रिबर्थ के होते ही आप दोनों के रिलेशनशिप में एक नई शुरुआत होगी, कुछ गुड न्यूज़ आपको मिलेंगे और मिराकुलस ढंग से ये चीज़ें होने वाली है। अनएक्सपेक्टेड, एक्सपेक्ट द अनएक्सपेक्टेड कहते हैं मैजिशियन के कार्ड को, कि जिस चीज़ के बारे में हमने सोचना छोड़ दिया, जिस चीज़ को हमने भूलने की कोशिश की, जिस चीज़ को हमने जो है यू नो बिल्कुल ऐसा सोच लिया कि ये मेरी ज़िंदगी में कभी था ही नहीं, अब मुझे कुछ उम्मीदें ही नहीं है, अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो तभी जाकर जो है अनएक्सपेक्टेड घटनाएं, unexpected news, unexpected commitment, unexpected चीज़ें आपकी ज़िंदगी में होती है। जब आप लेट गो कर देते हो तो लेट गो करने की यहाँ पर ज़रूरत है, भूलने की ज़रूरत है, ठीक है, लाइफ में आगे बढ़ने की ज़रूरत है और फिर जो है सारी चीज़ें मैग्नेट की तरह, चुंबक की तरह आकर्षित होकर आपके लाइफ में आएगी, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होने वाली है। अब चलिए इस कार्ड के बारे में भी बात कर लेते हैं। यहाँ पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स भी आया है। आ, इसके नीचे क्या था गाइस, व्हील ऑफ फॉर्चून था। देख लीजिए, मतलब किस्मत की ही बातें हैं, डिवाइन टाइमिंग का ही खेल है, एक समय चक्र चल रहा है आप दोनों के बीच में, जिसके वजह से सारी चीजें खत्म हुई है और ये समय चक्र ही जो है आप दोनों को फिर से एक करवाएगा। थ्री ऑफ सोर्ड्स भी नजर आया है, जो बता रहा है कि दिल टूटा हुआ है, धड़कनों में बहुत ज्यादा बेताबी है, बेचैनी है, खून के आंसू आप दोनों रो रहे हो, एक दूसरे के बिना बिल्कुल खुश नहीं हो, है ना। जैसा कि दिल जो है शरीर से, सीने से दिल निकाल कर बाहर फेंक, मतलब फेंक दिया गया है, इस तरीके की एनर्जी में आप दोनों नजर आए हो। पर जितना भी आप दोनों ने खोया है, आपने और आपके पर्सन ने जितना भी इस रिश्ते में खोया है, उसमें जो है न्याय आपको ऊपर वाला जरूर देगा गाइस, ठीक है। अब दूसरे सवाल का जवाब मैं आपको देती हूँ कि क्या आप दोनों की शादी होगी। देखिए गाइस, यहाँ पर शादी को लेकर कोई कार्ड निकल कर नहीं आया है। सबसे पहले मैं बता दूं यहाँ पर सिर्फ ये न, क्योंकि हर छः छः महीने में जो है डिवाइन टाइमिंग आता है, किस्मत चेंजेस होती रहती है, सिक्स मंथ्स का ड्यूरेशन होता है, ठीक है। तो हो सकता है कि आफ्टर सिक्स मंथ्स आप दोनों के बीच में मैरिज को लेकर कुछ फैसले हो, क्योंकि यहाँ पर गुड न्यूज़ तो निकल कर आया है कि कुछ ऑफर्स आने वाले हैं, कुछ कुछ चीज़ें आपको मिलने वाली है, स्टार्ट होने वाला है और अनएक्सपेक्टेड घटनाएं होने वाली है, विश फुलफिल यहाँ पर होने वाली है, ये भी निकल कर आया है। पर मैरिज यहाँ पर नहीं निकल कर आया है। तो हो सकता है कि इस, इस साइकिल के खत्म होने के बाद आप दोनों का कर्मा चेंज हो और उसके बाद मैरिज को लेकर कुछ चीजें आगे बढ़े। पर अब अभी के लिए, अभी सिक्स मंथ्स के लिए मैरिज को लेकर कुछ नजर नहीं आ रहा है। अभी सिक्स मंथ्स के अंदर में ये नजर आ रहा है कि आप दोनों के बीच में एक नई ब्रांड न्यू बिगनिंग हो रही है, ये रेस्ट्रिक्शंस खत्म हो रहे हैं और आपके पर्सन जो है आपकी तरफ वापस आ रहे हैं, कुछ ऑफर्स लेकर, कुछ वैल्यूएबल, कुछ बोल्ड डिसीजंस लेकर ये इंसान आपकी तरफ ट्रैवल कर रहे हैं, ठीक है। और आप दोनों का विश भी पूरा होगा और जो बाकी की चीजें हैं उसे होने में थोड़ा वक्त लगेगा। मैरिज तक जाने में आपका सफर या मैरिज होगी या नहीं, ये सारी चीजें जो है बात की बातें हैं, यहाँ पर निकल कर नहीं आया है। तो मैं सिर्फ उतनी ही बातें करूंगी जितना कार्ड्स मुझे दिखा रहा है, जितना यूनिवर्स मुझे गाइडेंस दे रही है, ठीक है। झूठे वादे, खोखले वादे करके फायदा नहीं है। बस मैं यहाँ पर कह रही हूँ कि ऊपर वाले ने कहा है कि कुछ चमत्कार होंगे। अब ये चमत्कार क्या होगा ये आने वाला वक्त बताएगा, आने वाला समय बताएगा, और इसे हमें ऊपर वाले के हाथों पर ही छोड़ना है। पाइल नंबर वन, समझ गए। चलिए अब देखते हैं यूनिवर्स की तरफ से क्या है गाइडेंस। ऑरेकल कार्ड से मैं दो मैसेज निकालने वाली हूँ, देखते हैं यहाँ से क्या एनर्जी निकल कर आती है। वाह, देख लीजिए गाइस, मतलब इनडायरेक्ट वे में ना घुमा फिरा कर यूनिवर्स हमको जो है यहाँ पर आंसर्स दे रही है। मतलब यूनिवर्स भी कभी कभी कमाल करती है भाई। मतलब इनको देखिए साफ साफ एक मैरिज का कार्ड निकाल कर भेज देते तो क्या जाता था, कुछ जाता था क्या गाइस? देखिए यहाँ पर बोल रहे हैं कि इस रिश्ते का रिबर्थ होना है, इस रिश्ते में अब अनूठी घटनाएं घटने वाली है, एंजल की ब्लेसिंग्स है आप दोनों के बीच में। और यहाँ पर देखिए पहला ही एनर्जी इंटीग्रेशन का, यानी कि एक और एक एक <laughs> Oh my God, one plus one one वाली एनर्जी यहाँ पर आई है, है ना। देखिए दोनों ही सम डिफरेंसेस के बावजूद भी, है ना, असमानताएं आप दोनों के बीच में बहुत सारी है, है ना, डिफरेंसेस बहुत है, प्रॉब्लम्स बहुत है, ऑब्स्टिकल्स बहुत है, फिर भी जो है काले और गोरे को मिलाया ही जाएगा। आप दोनों को एक होना ही है होगा। इंटीग्रेशन का मतलब ही ये है कि दोनों को एक होना है, दोनों को समाना है एक दूसरे के अंदर, दोनों को मिलना है, एक, एक जिंदगी में एक होना है। जिस तरीके से यहाँ पर देखिए आप हर, हर इस पिक्चर में आप देखोगे, है ना, तो सब चीजें जो है, दो डिफरेंट चीजें जो है मिलती हुई यहाँ पर नजर आई है, है ना। वैसे ही आप दोनों का भी मिलना तय है, ठीक है। अब ये आप खुद समझ लो कि क्या आप दोनों के बीच में मैरिज होगी या नहीं। आपको आपके सवाल का जवाब यूनिवर्स ने घुमा फिरा कर दिया है, क्योंकि ये जानते हैं कि सही वक्त पर ही मैं ये करूंगा, तो अभी खुलासा क्यों करना है। मैंने तो हिंट्स तो मैंने दे दिया है, साइन तो मैंने दे दिया है कि तुम दोनों को एक होना है, है ना, तो घबराने की क्या जरूरत है इसमें। <laughs> मुझे बहुत कभी कभी ना यूनिवर्स के प्लान्स को देखकर, ऊपर वाले के प्लानिंग को देखकर मुझे बहुत ज़्यादा हंसी आती है। अरे भाई साफ साफ बता दो भाई ना। <laughs> चलिए देखते हैं और क्या रुकावटें या कुछ निकल कर आता है यहाँ से। सप्रेशन, तो अपनी भावनाओं को मैंने आपसे क्या कहा था कि अपनी भावनाओं को दबाया गया है, प्रेशर में ये चीज़ें हुई है, प्रेशर में आप दोनों को अलग होना पड़ा है। और अभी जो है कंडीशन यहाँ पर देखिए जैसे कि आग लग रही है, ऐसा लग रहा है कि दबाया गया है, प्रेशर दिया जा रहा है, you know. ये बहुत नंबर टेन की एनर्जी और नंबर फोर्टीन की एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है यूनिवर्स की तरफ से, तो साफ साफ दिखता है गाइज, है ना। रिश्ते में, रिश्ते से अलग होकर ना ही आप खुश हो ना ही आपके पार्टनर खुश है। यहाँ पर जो है दबाव की वजह से, प्रेशर की वजह से ये सेपरेशन हुआ है, ये डेथ की एनर्जी यहाँ पर आई है, है ना। और ऐसा दम घुट रहा है आप दोनों का एक दूसरे से अलग होकर। वो तो सारे कार्ड्स ने दिखाई दिया है कि कितना जो है मिस मिसिंग कर मिसिंग एनर्जी में है, कितना सैड एनर्जी में आप दोनों की ही एनर्जी निकल कर आई है। तो बहुत ज़्यादा घुटन वाली एनर्जी आप दोनों की यहाँ पर निकल कर आई है गाइज। पर फा, फाइनली जीत आप दोनों की ही होनी है, जीत सफलता आप दोनों को ही मिलना है। यहाँ पर ये तय है, इंटीग्रेशन ऊपर वाले ने कह दिया है कि होना है तो होना है, बस बात खत्म, रीडिंग खत्म, है ना गाइज, समझ गए। तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है। तो क्या देर किस बात की है गाइज, ठोको एक एक लाइक और करो एक एक शेयर, है ना। इतना कहते हुए मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye guys. Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है, A C G A C E G I K M O Q S U W Y with this white stone, let's see कि क्या आप दोनों का रिश्ता पहले जैसा ठीक हो पाएगा, पहले जैसा बन पाएगा। ये है पहला सवाल। दूसरा सवाल है क्या आप दोनों की फ्यूचर में मैरिज होगी, शादी हो पाएगी या नहीं, ठीक है, समझ गए। तो चलिए गाइज, मैं टोटल टेन कार्ड्स निकालने वाली हूँ। इस डेक से पाँच, दूसरे डेक से पाँच और लास्ट में यूनिवर्स की तरफ से भी गाइडेंस निकालेंगे। तो रीडिंग को देखिए लास्ट तक, ठीक है ना गाइज। <clears throat> चलिए गाइस, मैंने कर ली है कार्ड्स की शफलिंग। अब निकालते हैं कुछ कार्ड्स। पहला ही कार्ड फोर ऑफ वैंड्स। वाव, दूसरे सवाल का जवाब निकल कर आ चुका है। पहले का देखते हैं क्या निकल कर आता है कि क्या आप दोनों के बीच में पहले जैसा सब कुछ हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। एट ऑफ वैंड्स, ये हुई ना बात। क्या बात है गाइस, क्या बात है। ट्विन फ्लेम कुछ लोगों का हो सकता है। नाइन ऑफ सोर्ड्स, वाह। ध्यान दीजिए, आज की रीडिंग मैं आपके पार्टनर के लिए नहीं कर रही गाइज, मैं आज की रीडिंग आप और आपके पार्टनर दोनों के लिए कर रही हूँ, क्योंकि हम आप दोनों के ही टूटे हुए रिश्ते के बारे में बात कर रहे हैं ना, तो इसी वजह से जो है आ, दोनों की ही एनर्जीज आज की रीडिंग में मैं देख रही हूँ, ठीक है। दोनों की ही रिश्ते की बातें कर रहे हैं ना, इसीलिए समझ रहे हो गाइज। ओके, टेन ऑफ पेंटिकल्स, दूसरा मैरिज का कार्ड। क्या बात है, एट ऑफ वैंड्स भी यहाँ पर आया है निकलकर और साथ में एट ऑफ कप्स भी आया है, तो नंबर एट स्पेसिफिक हो सकता है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स बॉटम में रूल कर रही है। धक्का लगा है भाई गाइस, धक्का तो दोनों को लगा है। जोर का झटका है जोरों से लगा, <laughs> शादी बन गई उम्र कैद की सजा। जी हाँ, कुछ ऐसा ही नजर आता है कि शादी को लेकर ही कुछ प्रॉब्लम्स हुई है, फैमिली को लेकर कुछ प्रॉब्लम्स हुई है, है ना। पास्ट में बहुत सारी मिस्टेक्स, गलतियां भी हुई है गाइस। पाइल नंबर टू, ये क्या हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, जब हुआ तब हुआ, हो छोड़ो ये ना सोचो, हाँ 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 ये क्या हुआ। <laughs> समझ रहे हो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, बातों को समझो कि ये क्या हुआ, क्यों हुआ, कब हुआ, कैसे हुआ। नाइन ऑफ सोर्ड्स, अब पछताने से क्या फायदा, करने से पहले सोचना था ना गाइस। वाह, सुपर कूल। तो चलिए देखते हैं क्या क्या निकल कर आता है। आपकी एनर्जी निकल कर आ गई है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। ओके, क्या आप दोनों के बीच में पैसे रुपए को लेकर भी कुछ प्रॉब्लम्स है क्या गाइज? या तो आपका स्टेटस बहुत ऊंचा है, या आपके पर्सन का फाइनेंशियल स्टेटस बहुत ऊंचा है, फैमिली स्टेटस बहुत ऊंचा ऊंचा है, या फिर कुछ नहीं है। ठीक है, देखिए दो ऑपोजिट <laughs> एनर्जी आई है यहाँ पर। यहाँ पर फाइव ऑफ पेंटिकल्स तंगी को दिखाता है, पैसे रुपए की कमी को दिखाता है, लोन्स को दिखाता है, डेब्ट्स को, क्रेडिट को दिखाता है यहाँ पर, है ना। और यहाँ पर बिल्कुल अलग एनर्जी आई है कि कोई दो में से कोई एक तो संपन्न है और दूसरा जो है बिल्कुल उनके पास कुछ नहीं है। तो क्या पैसे रुपए को लेकर भी कुछ तनाव था क्या गाइज, या फिर स्टेटस, फैमिली स्टेटस में प्रॉब्लम थी क्या गाइज? क्या था प्रॉब्लम बताओ। किंग ऑफ कप्स, लो कर लो बात। प्यार है पर दिखाना नहीं आता है मुझे, वो वाला एनर्जी है ये। <laughs> King of swords, king, king के दो कार्ड। क्या आप दोनों का रिश्ता पहले जैसा ठीक हो पाएगा? <coughs> क्या आप दोनों की एक दूसरे के साथ मैरिज हो पाएगी? सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, कूल। ये है हमारा सब, पहले सवाल का जवाब ये है गाइस, ठीक है। देखते हैं और क्या क्या निकल कर आता है।
Five of swords, five five की एनर्जी इंपॉर्टेंट। और बॉटम में लो कर लो बात, चैरियट आ गया भाई। मेजर अरकाना से चैरियट जो है आ, आ चुके हैं, पधार चुके हैं रीडिंग में और बहुत खूबसूरत ढंग से पधारे हैं भाई। गाइस मजा आ गया देखकर। <laughs> चलिए साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं तो मेजर अरकाना से कैंसर की एनर्जी आज स्ट्रांग है, ट्विन फ्लेम का भी यहाँ पर आज जर्नी नजर आता है, ठीक है। इसके अलावा गाइस को क्या बताऊं, अर्थ साइन सबसे इंपॉर्टेंट है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि। वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। और फायर साइन भी है लियो, सैजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु, मेष राशि। सभी विराजमान है यहाँ पर आज की रीडिंग में, तो घबराने की जरूरत नहीं है। और साइन और एलिमेंट नहीं भी आते हैं तो भी सिचुएशन को देखिए आप, है ना, उससे पता चल जाता है कि ये रीडिंग मेरे लिए है या नहीं है। तो चलिए बताते हैं कि क्या आप दोनों के बीच रिश्ता पहले जैसा सुधर जाएगा, क्या आप दोनों की मैरिज होगी, है ना, ठीक होगा रिश्ता भाई पाइल नंबर टू, या फिर ऐसा ही हमेशा ये क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, कब हुआ में ही रह जाओगे आप दोनों। तो चलिए ये है आप दोनों की ही एनर्जीज। आज की रीडिंग आप दोनों के लिए ही मैं डेडिकेट कर रही हूँ, ठीक है, किसी एक की भावना मैं नहीं बताने वाली। तो सुनिए, अभी नजर आते हैं दो लोग यहाँ पर जो हैरान है, परेशान है, मायूस है, तकलीफ में है, है ना, रातों की नींदें गायब है, सो नहीं पा रहे हैं, बेचैनी है, पास्ट की बातों में उलझे हुए हैं कि ये क्यों हो गया भाई, मैंने ऐसा क्यों कर दिया भाई। आपको शायद रिग्रेट हो रहा हो रहा होगा कि आपने इन पर भरोसा कर कर बहुत बड़ी गलती कर दी, है ना, आपको ऐसा गलत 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 आपको ऐसा गलत इंसान से प्यार नहीं करना चाहिए था। हो सकता है कि आपको इस बात को लेकर रिग्रेट है। अब आपके पर्सन को भी कुछ चीज़ों को लेकर रिग्रेट है, यानी कि दोनों ही लोगों की एनर्जी में मुझे आज परेशानियों का माहौल नजर आता है गाइज। बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं, आप भी याद कर रहे हो आपके पर्सन को, आपके पर्सन भी जो है कुछ चीज़ों की वजह से बहुत ज़्यादा दुखी है। बार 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 सोचना, बार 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 याद करना कि गलतियाँ कहाँ पर हो गई थी, मिस्टेक्स कहाँ पर हो गए हैं, क्या इस रिश्ते को बचाया जा सकता था, क्या इस रिश्ते को सुधारा जा सकता था, है ना, क्या होता अगर मैंने ऐसा नहीं किया होता, क्या होता अगर मैंने ये कर दिया होता। तो ये सारे if and but वाले जो सवाल होते हैं ना, वाई, ये क्या क्यों हुआ। मैंने शुरुआत में ही इस कार्ड को देखकर आपको गाना सुना दिया था कि क्यों हुआ भाई, ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो ये सारी चीजें पास्ट के रिलेशनशिप को लेकर ही ओवर थिंकिंग करते हुए आप और आपके पार्टनर नजर नजर आ रहे हो मुझे, ठीक है। रिलेशनशिप अभी भी है गाइस, दिमाग में भी है और साथ ही साथ दिल में भी है, यानी कि ना ही आप अपने पार्टनर को भूल पाए हो, ना ही आपके पार्टनर आपको भूल पाए हैं। यहाँ पर जो कमी नजर आती है वो कमी नजर आती है एक्सप्रेशन की, यानी कि कम्युनिकेशन की, बताने की जो है कमी नजर आती है। काश की दो ही दो ही लोग दोनों ही लोग एक दूसरे को अपना दिल फाड़ कर दिखा सकते हैं कि कितना प्यार करते हो, पर क्या हो रहा है, आपको यह हो सकता है कि यहाँ पर रोका जा रहा है एक्सप्रेशन करने में और आपके पर्सन को भी रोका जा रहा है। रुकावट यहाँ पर कुछ ना कुछ है जिसके वजह से दिल की बातें जबान तक नहीं आ पा रही, दिल की धड़कनें जो है दिख नहीं रही आंखों में, है ना। तो ये प्रॉब्लम्स यहाँ पर चल रही है। इसके पीछे की वजह क्या है? इसके पीछे की वजह मुझे नजर आता है कि घबराहट, you know, क्योंकि देखिए चैरिट का कार्ड आया है, ठीक है। अगर वाह, यहाँ पर भी देखिए मैरिज का कार्ड, आज तो लगता है कि शादी होनी ही है कुछ लोगों की। <laughs> यहाँ पर देखिए चैरिट का कार्ड क्या बताता है, ये तो फ्यूचर का एक्शन होता है कि फ्यूचर में ये क्या करने वाले हैं। लेकिन इसे अगर मैं पीछे लेकर जाऊँ ना तो नजर आता है ये बोल्ड डिसीजन, यानी कि कड़े फैसले लेने का कार्ड होता है, तूफान से गुजरने का कार्ड होता है, ठीक है, हिम्मत दिखाने का कार्ड होता है। तो कहीं ना कहीं लगता है या तो आपने हिम्मत नहीं दिखाई आपके पार्टनर का हाथ सम, हाथ थामने में, या आपके पार्टनर ने जो है हिम्मत नहीं दिखाई, मतलब डर गए, ये इंसान डर गए, ये इंसान जो है सामना नहीं कर पाए, अपने सिचुएशन का सामना नहीं कर पाए। आ, कुछ चीज़ें ऐसी आप दोनों के बीच में हुई जिसके वजह से फैसला नहीं लिया गया। गाइस आज की प्रॉब्लम ही जो है लग रहा है कि फैसला, मैरिज को लेकर फैसला जो आप दोनों में होना था, कमिटमेंट को लेकर जो फैसला आप दोनों के बीच में होना था, वो कमिटमेंट यहाँ पर जो है आपको मिल नहीं पाया, या तो आप नहीं दे पाए या आपके पर्सन नहीं दे पाए, वाइस वर्सा। मैं आप दोनों के लिए ही बोल रही हूँ आज, देख लेना कि कमजोरी किसकी थी, ठीक है। अब यहाँ तो नजर तो आपके पार्टनर की ही कमजोरी ज्यादा होगी, यही नजर आता है। क्योंकि क्यों मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ कि आपके पार्टनर की कमजोरी होगी, क्योंकि रीडिंग आप देख रहे हो ना भाई, आप रीडिंग देख रहे हो तो इसका मतलब यही है कि आप तो तैयार थे, आप अभी भी उम्मीद में हो कि ये इंसान आएगा, अब आएगा, तब आएगा, कल आएगा, परसों आएगा, मैरिज हो जाए, कमिटमेंट मिल जाए। तो रीडिंग अगर आप देख रहे हो तो हो सकता है कि ये, ये, ये साथ ना दे पाने वाली एनर्जी आपके पार्टनर की तरफ से ज़्यादा है, समझ रहे हो। तो देखिए फैमिली इश्यूज भी है आप दोनों के बीच में, फैमिली का तो बहुत तगड़ा इशू। देखिए फोर ऑफ वैंड्स यहाँ पर, और यहाँ पर सिक्स ऑफ वैंड्स भी नजर आया है, यहाँ पर टेन ऑफ पेंटिकल्स भी आया है। तो जो विलन है ना, जो, जो मूवी में जो विलन होते हैं ना, वो विलन आप दोनों के रिलेशनशिप में मुझे कास्ट नजर आ रहा है, परिवार नजर आ रहा है, पैसे रुपए का ऊंच नीच नजर आ रहा है, है ना, या फिर बहुत ज्यादा <clears throat> नाक ऊंची है, इनकी फैमिली की नाक ऊंची है, या फिर you know tradition के खिलाफ नहीं जा सकते, कल्चर के खिलाफ नहीं जा सकते। तो कुछ ना कुछ यहाँ पर ऐसी ट्रेडिशन को लेकर कुछ ऐसा प्रॉब्लम हुआ है, कल्चर को लेकर कुछ प्रॉब्लम हुआ है, जिसके वजह से आज आप दोनों जो है इस रोने को रोने को मजबूर हो, एक दूसरे को याद करने के लिए मजबूर आप दोनों को होना पड़ा है। ज़बरदस्त फैमिली इश्यूज नजर आ रही है, यहाँ पर फैमिली, यहाँ पर फैमिली, यहाँ पर फैमिली। दूसरी वजह यह भी हो सकती है कि आपके पार्टनर की कहीं और शादी हो चुकी है, आपके पार्टनर ने किसी और के साथ रिश्ता बना लिया, आपके पार्टनर किसी और के साथ इंगेज हो गए, या आपके पार्टनर ने जो है आ, किसी और का हाथ थाम लिया, ऐसा भी नजर आता है। मैरिड पर्सन से डील कर रहे हो, जिनके बच्चे हैं, ऐसा शादीशुदा है, या आप शादीशुदा हो या वो शादीशुदा है, ऐसा लग रहा है आप दोनों के बीच में एक बहुत बड़ा बेहतर रिश्ता बनने के बाद जो है टूट गया, इसी वजह से ये सदमा लगा है, ऐसा भी नजर आता है। तो इश्यूज बहुत है। दूसरा इश्यू भी मैं बता देती हूँ। दूसरा इश्यू यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ है, यानी कि सिक्स ऑफ पेंटिकल्स आया है, सॉरी ये नाइन ऑफ पेंटिकल्स है guys, I am so sorry, ये नाइन ऑफ पेंटिकल्स है। दूसरी गड़बड़ी यहाँ पर ये नजर आती है गाइस कि दो में से एक पार्टनर सिंगल रह गया, यानी कि आप दोनों का जो रिलेशनशिप है ना वो आप दोनों ने एक दूसरे को ऐसा भी वादा कर लिया है ना कि तुम्हें मेरे लिए रहना है, मुझे तुम्हारे लिए रहना है, तुम किसी और की नहीं हो सकती, मैं किसी और का नहीं हो सकता, क्योंकि नाइन ऑफ पेंटिकल्स हमेशा सिंगल की एनर्जी होती है, you know independent के इंडिपेंडेंस की एनर्जी है। तो दो में से एक पार्टनर बहुत स्ट्रांग है जो कुछ भी करने के लिए तैयार है, और दूसरा पार्टनर जो है बिल्कुल तैयार नहीं है, you know बिल्कुल भी मतलब डरे हुए एनर्जी में है। एक स्ट्रांग पार्टनर मिल गया, दूसरा पार्टनर जो है वो हिम्मत वाला नहीं मिला मिल पाया। गाइस अब देख लो कि आप दोनों में से कौन हिम्मत वाला था, कौन नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में था, जो ये चीख चीख कर बता रहा है कि एक इंसान ने सब कुछ कुर्बान कर दिया, एक इंसान खड़ा था, डटकर खड़ा था, खड़ा था इन प्रॉब्लम्स का सामना करने के लिए, और दूसरा पार्टनर जो है डर कर भाग गया इस रिश्ते से, ठीक है। तो जो भी है आप देख लेना कि कमजोर कड़ी कौन थी इस रिश्ते में, कमजोर कड़ी कौन थी। तो अभी मुझे जो सिचुएशन नजर आ रही है वो दर्द, तकलीफ, मायूसी के अलावा कुछ नजर नहीं आ रही है। देखिए अगर इनकी मैरिज हो गई है, इनकी इंगेजमेंट हो गई है, मिट्टी डालो उस चीजों पर, जो भावनाएं हैं उनको समझो। एट ऑफ कप्स आया है, फाइव ऑफ पेंटिकल्स आया है, ये दो एनर्जी यहाँ पर नजर आती है कि बहुत ज्यादा खो देने का गम है, बहुत ज्यादा दूर होने का गम है, बहुत ज़्यादा यादें आ रही है, बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, कुछ नहीं बचा, खालीपन, सूखापन, you know loneliness, aloneness, emptiness, isolation, tears, आंसू, दर्द, यही सारी चीज़ें जो है दोनों की एनर्जी में मुझे नजर आई है, क्योंकि जीवन साथी को खोया गया है यहाँ पर। ये नाइन ऑफ पेंटिकल्स परफेक्ट जीवन साथी का कार्ड होता है, जिसमें हमें बावजूद इसके कि बहुत सारी कमियां हैं, फिर भी जो है हमें अच्छी चीज़ें ही नजर आती है। मतलब पार्टनर जीवन साथी तक के वादे हुए हैं इस रिश्ते में, जीवन साथी बनाने तक का यानी कि मैरिज तक का वादा करके वादा खिलाफी हुई है, वादा तोड़ा गया है यहाँ पर। अब किसने तोड़ा है आप खुद देख लेना गाइस। तो अभी प्रेजेंट सिचुएशन में आप और आपके पार्टनर वही चीज़ों को एनालाइज करते हुए, सोचते हुए कि गलतियां कहाँ पर हुई, गलतियां किससे हुई, गलती हुई क्यों आखिर, है ना, मुझे किस किस जन्म का बदला मुझसे लिया गया है, ऐसे रिश्ता कैसे टूट गया है। तो इन सारी चीज़ों को बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करना और साथ में जो है ऐसा लग रहा है कि खो दिया है, हमेशा के लिए खो दिया है, ज़िंदगी भर के लिए खो दिया है, वादा जो है पूरा नहीं कर पाए उस बात का गम है, आपके चले जाने का गम है, आपको जो है इनके चले जाने का गम है, और लग रहा है कि खालीपन ने जैसे ज़िंदगी, खालीपन जैसे ज़िंदगी का एक हिस्सा सा बन गया है आप दोनों की एनर्जीज में गाइस। दोनों ही एक दूसरे के लिए देखिए अलग अलग हो, दूर दूर हो, फिर भी जो है दोनों ही एक दूसरे को बहुत ज़्यादा मिस करते हुए नजर आए हो गाइस, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं और कार्ड्स के बारे में। अभी जो है बिल्कुल फादर इश्यूज भी हैं, देखिए फादर या ब्रदर इश्यूज हो सकते हैं। यहाँ पर एक मेल फिगर बहुत स्ट्रांग नजर आया है। मुझे ऐसा लग रहा है गाइस कि आपकी फैमिली में ऐसा क्यों लग रहा है गाइस कि फैमिली में आज ना मुझे ऐसा लग रहा है कि पैसे रुपए को लेकर या you know definitely religion या कास्ट को लेकर बहुत कुछ है, यानी कि आपके पार्टनर ने इनके इन आपके पार्टनर इनके खिलाफ नहीं जा पाए गाइस, कुछ तो डर यहाँ पर नजर आता है, इसीलिए दिमाग से बहुत सोचा गया है you know इस रिश्ते को तोड़ने से पहले, आपको ब्लॉक करने से पहले, आपसे दूर होने से पहले बहुत ज़्यादा सोचा है आपके पार्टनर ने।
दो दो किंग के कार्ड, या तो आपके फादर भी बहुत स्ट्रांग या स्ट्रिक्ट है, या इनके फादर बहुत स्ट्रांग या स्ट्रिक्ट है। फैमिली का तो थाउज़ेंड परसेंट यहाँ पर इशू है गाइज़, मुझे नहीं पता। अगर फैमिली को लेकर यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है तो शायद ये रीडिंग भी आपके लिए नहीं है, ठीक है। या फिर आपके पार्टनर क्या कैरियर ठीक नहीं है, स्टेबिलिटी नहीं है इस इंसान में, कुछ कर कर दिखाने की कोशिश की है पर कर नहीं पाए हैं, तो बहुत ज़्यादा अपने आप को you know इस वजह से भी इन्होंने आपसे दूरी बनाई है। ये भी हो सकता है कि मैं स्टेबल नहीं हूँ, स्ट्रांग नहीं हूँ, पैसा नहीं है, रुपया नहीं है, परिवार के खिलाफ कैसे जाऊँ, समाज के खिलाफ कैसे जाऊँ, मैं अभी स्ट्रांग पोजिशन पर नहीं हूँ, तो हो सकता है कि इस वजह से भी जो है दूरी हुई है, ठीक है। तो जो भी है गाइज, देखिए <clears throat> अभी फाइव ऑफ सोर्ड्स भी यहाँ पर है, बहुत ज़्यादा दिल और दिमाग के बीच में जंग है। आपके दिल और दिमाग के बीच में भी जंग है, आपके पर्सन के दिल और दिमाग के बीच में भी जंग चल रही है, है ना। कुछ समझ सम, समझ नहीं पा रहे, कुछ कर नहीं पा रहे, कुछ मतलब कंपटीशन करके भी आ, आप दोनों को ऐसा लग रहा है कि आप दोनों को हरा दिया गया, बहुत लोगों ने मिलकर हराया है ना। तो हार वाली एक एनर्जी यहाँ पर, मतलब प्यार को जीत हासिल नहीं हुई है, प्यार को कोशिश तो किया है, आपने भी कोशिश किया था कि आप दोनों का रिश्ता मैरिज तक पहुंचा पहुँच जाए, आप दोनों एक हो जाओ, आप दोनों एक दूसरे को अपना लो, लोग आप दोनों के बीच में नहीं आए, पर ऐसा हो नहीं पाया। यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है हारा हुआ इंसान, लड़ते लड़ते हारा हुआ इंसान, लड़ते लड़ते थका हुआ इंसान, और लास्ट में जो है थक जाने के बाद, सामना नहीं कर पाने के बाद जो है आप दोनों के बीच में सेपरेशन हुआ है, ठीक है। अभी कंडीशन जो है बिल्कुल आप दोनों की ही बहुत ज़्यादा मुझे बहुत ज़्यादा मतलब पॉजिटिव नज़र नहीं आती है पाइल नंबर टू। बहुत ज़्यादा डार्कनेस है, नेगेटिविटी है, समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे जीतना है, कैसे आगे बढ़ना है, क्या करना है, रिश्ते को फिर से कैसे पाना है। तो इन सारी चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना आप दोनों ही करते हुए मुझे यहाँ पर नज़र आए होगा। ये देखिए यहाँ पर सिर्फ प्यार नहीं है, यहाँ पर एक सपोर्ट भी है, सपोर्ट सिस्टम भी है। दोनों ने एक दूसरे को मिलकर संभाला है, दोनों ने एक दूसरे की ज़रूरतों को देखा है, समझा है, पूरा किया है, है ना। बहुत ज़्यादा क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी यहाँ पर आई है, जो सिर्फ प्यार को नहीं दिखाती, सपोर्ट को दिखाती है। दिल बड़ा है, आपका दिल बड़ा है, आपके पर्सन का दिल बड़ा है, जो भी है। म्यूचुअल एनर्जी, यहाँ पर मैं आज म्यूचुअल एनर्जी की बात कर रही हूँ, मतलब सिर्फ प्यार से जुड़ा हुआ रिश्ता नहीं था, बहुत कुछ कुर्बान हुआ है इस रिश्ते में, बहुत कुर्बानी दी गई है इस रिश्ते में, या तो आपने किया है, है ना। और इसके बावजूद आज जो है नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में आप दोनों मुझे नजर आ रहे हो। तो चलिए अब बात करते हैं कि क्या ये रिश्ता पहले जैसा ठीक हो पाएगा, क्या इस रिश्ते का अंजाम जो है वो शादी तक पहुंच पाएगा। तो मैं आपको बता दूं गाइस, हंड्रेड परसेंट नहीं, थाउजेंड परसेंट नहीं, टू थाउजेंड परसेंट मैं आपको बता दूं कि ये रिश्ता जो है पहले जैसा ही हो जाएगा, क्योंकि हमें यहाँ पर मिला है गाइस एट ऑफ वैंड्स की ज़बरदस्त कम्युनिकेशन वाली एनर्जी, जो दिखाती है कि ब्लॉकेजेस था आप दोनों के रिलेशनशिप में ना, दीवारें थी, उस दीवारों की वजह से ही आप दोनों को जो है आज की डेट में अलग होना पड़ा है, आज की डेट में आप दोनों को जुदा होना पड़ा है, है ना। सॉरी मेरे हाथ से ये गिर गया। तो ये ब्लॉकेजेस जो है अब खत्म हो रहा है। आप दोनों के रिश्ते के बीच की रुकावटें, चाहे वो परिवार आ गया, पैसा आ गया, दोस्त आ गए, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर आ गया, एक्स्ट्रा कोई पर्सन आ गया, है ना, ईगो आ गया, एटीट्यूड आ गया, या फिर प्ले प्ले प्लेयर की टाइप की एनर्जी, डर्टी पॉलिटिक्स आ गया, जो भी रुकावटें आप दोनों के रिलेशनशिप में हुई है उससे जो है आज़ादी मिलने का वक्त आ गया है। यानी blockages are gone, obstacles are gone, restrictions are gone, यानी कि ये कार्ड आप दोनों के रिलेशनशिप को अब ओपन कर रही है, खुला रही है, रास्ते खुल रहे हैं, ब्लॉकेजेस खुल रहे हैं, समझ गए। तो ये वो पहला दरवाज़ा है जो बताता है कि रिश्ता जो है पहले जैसा बनेगा, पहले जैसा खूबसूरत बनेगा, क्योंकि जब काट कांटे ही रास्ते में नहीं होंगे तो चलना आसान होगा ना गाइज। सीधे शब्दों में समझो, कांटे हट रहे हैं आप दोनों के रास्ते के बीच में जो कांटे हैं ना, वो कांटों को जो है हटाया जा रहा है, यहाँ पर ब्लॉकेजेस खुल रहे हैं। पहली एनर्जी ये है जो बताती है कि अब रिश्ते में कुछ एक कदम आगे बढ़ा जाएगा, आप दोनों ही एक एक कदम करके एक दूसरे के करीब होते जाओगे, ठीक है, क्योंकि रास्ता आप दोनों का आसान नजर आएगा। पहले रुकावटों की वजह से, डर की वजह से भागा है, कोई तो एक भागा है, या आप भागे हो या ये भागा है, तो जो भी होगा, इस अभी जो तकलीफें चल रही है इसका जो निचोड़ है, इसका जो तोड़ है, वो है एट ऑफ वैंड्स की एनर्जी, जिसमें कम्युनिकेशन भी नजर आता है, बातचीत नजर आती है, है ना, जिसमें जो है ट्रैवलिंग भी नज़र आती है, कुछ ना कुछ मैसेजेस कॉल्स के ज़रिए जो है ये रुकावटें ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है, ठीक है। पहली बात यहाँ पर ये हुई है। अब तो बाकी का जो यहाँ पर एनर्जी निकल कर आया है वो तो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ सक्सेस सक्सेस सक्सेस। मैं पाइल नंबर टू, मैं आपको दावे के साथ ये बता दूं कि आपकी यहाँ पर इस इंसान के साथ लव मैरिज नहीं, लव मैरिज कहने का मतलब भाग कर, भगा कर, छुप छुपा कर, you know इस शहर से दूसरे शहर, दूसरे शहर से तीसरे शहर भगा कर ले जाकर आपके साथ you know marriage होगी, ऐसा नहीं है प्रभु, ऐसा नहीं होने वाला है। यहाँ पर अरेंज मैरिज होने वाली है, यानी कि जो लोग आप दोनों के खिलाफ आए हैं, अभी जैसा कि मैंने कहा यहाँ पर ब्रदर, फादर और फैमिली का इश्यू चल रहा है, जो लोग आप दोनों के बीच में आए हैं वो लोग जो है आप दोनों के अरेंज मैरिज करवा रहे हैं। आप दोनों का यहाँ पर दो परिवार मिलकर आप दोनों की का जो है शादी हो रहा है, दो परिवार की मर्जी के साथ आप दोनों की मैरिज हो रही है। यहाँ पर भी देखिए सिक्स ऑफ वैंड्स आया है, इसके नीचे भी स्टार नजर आया है। देख लो, एक से बढ़कर एक कार्ड्स दिखा रहे हैं कि आप दोनों एक दूसरे को पाने के लिए कितना कितनी चाहत है आप दोनों के मन में, एक दूसरे को हासिल करने की कितनी चाहत है, एक होने की कितनी चाहत है। तो गाइस इस तूफान का सामना देखिए आपके पोर्शन भी कर रहे हैं, आपके पर्सन आपके लिए लड़ेंगे, आपके पर्सन आपके लिए जी जान से कोशिश करेंगे, ठीक है। और ये जो है आपको अपना बनाकर ही रहेंगे। यहाँ पर देखिए फोर ऑफ वैंड्स विक्ट्री का कार्ड होता है, जीत हासिल करना। जो बुनियाद कमजोर थी, है ना, इस रिश्ते की बुनियाद बहुत कमजोर थी, क्योंकि दो में से एक, मैंने कहा ना कि दो में से एक पार्टनर बहुत शक्तिशाली है, डटकर सामना करता रहा, परेशानियों का टैकल करता रहा, किसी से डरा नहीं, और दूसरा इंसान डर गया, और इसी वजह से भरोसा का भरोसे का जो ये घर था वो टूट कर बिखरा है, है ना, नींव जो है खत्म हुई है, खराब हुई है। अब यहाँ पर जो है ईश्वर आप दोनों को एक देखे मैरिज का ही कार्ड, देखिए दोनों ही मंदिर के बाहर हो, यहाँ पर जो है सेज सज, यहाँ पर सॉरी, यहाँ पर जो है मंडप सजा हुआ है। मेरे मुंह से सेज निकल गया गाइस। अब सेज क्या होता है, सुहागरात की सेज होती है। ये मेरे मुंह से बाई चांस निकल गया, शायद ईश्वर मुझसे ये बात भी बता, मेरे ज़रिए ये बात भी आप तक पहुँचाना चाहता था कि आप दोनों की मैरिज पक्की है, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो है <clears throat> मंडप सजा हुआ है, दो इंसान हैं जो खुश हैं, जीत हासिल कर रहे हैं, जश्न मना रहे हैं, दोनों हाथ ऊपर किए हुए हैं और मंदिर के बाहर, मस्जिद के बाहर खड़े हैं, यानी कि आप दोनों का रिश्ता पक्का है। समझ रहे हो? ये दूसरे सवाल का जवाब आपको यहाँ से ये मिल गया। अब यहाँ पर देखिए टेन ऑफ पेंटिकल्स, अब इस शादी के बाद क्या, शादी तो आप दोनों के बीच में हो गई, इसके बाद का आपका रिश्ता क्या है? देखिए शादी तो हो गई, दो है, यहाँ पर परिवार भी है, देखिए जॉइंट फैमिली होगी आपकी, फैमिली भी है, है ना, यहाँ पर बुजुर्ग लोग भी है, यहाँ पर बच्चे तक आपके हो गए हैं। देखिए बच्चे के पिक्चर भी आप देख लो। सिर्फ शादी पर जाकर खत्म नहीं होगा, आपको एक हैप्पी फैमिली, आपको आपके पर्सन के साथ और आपके पर्सन को आपके साथ एक, एक भरा पूरा परिवार, खुशहाल परिवार आपको दिया जा रहा है। देख लीजिए गाइस, सक्सेस यहाँ पर, मतलब कैरियर भी आप दोनों का, उसके बाद ना आप दोनों एक दूसरे का भाग्य भी मुझे नजर आ रहे हो, लकी नजर आ रहे हो एक दूसरे के लिए। उसके बाद जो है पैसे रुपए की चांदी हो जाएगी, किसी चीज़ की कमी यहाँ पर नहीं होगी। तो इस तरीके से जो है आप दोनों के रिलेशनशिप इस कगार पर, इस मुकाम पर, सक्सेस के मुकाम पर पहुंच रहा है गाइज। और आप दोनों की मैरिज पक्की है। पर यहाँ पर जैसा कि मैंने कहा कि दो परिवार ही जो है आप दोनों के रिश्ते को एक्सेप्ट करेंगे, दो परिवार मिलकर आप दोनों की मैरिज करवाएंगे और आपके पर्सन इनको कन्विंस, कन्विंस भी करेंगे, लड़ेंगे, फाइट बैक करेंगे और आपको जो है अपना बनाकर ही छोड़ेंगे गाइज। कि यहाँ पर देखिए चैरिट आया है, ये कार्ड क्या बता रहा है, कोई माने कोई ना माने, आपको अपना बनाना है, फैसला आपकी तरफ देना है, तूफानों का सामना, सामना करना है, डटकर जो है आपके लिए खड़े होना है। तो ये चैरिट की एनर्जी मेजर अरकाना से रीडिंग में निकल कर आई है गाइज, जो बता रही है कि ये इंसान सिर्फ और सिर्फ आपका है, आपके लिए जो कल तक नहीं कर पाया था, आप इनके लिए खड़े थे, संघर्ष करते रहे थे, पर ये इंसान आपके लिए कभी खड़ा नहीं रहा, कभी स्टैंड नहीं लिया, है ना, आपकी वैल्यू नहीं की, डर गया ये इंसान। अब जो है ये हर तूफान का भी सामना करके आपको अपना बनाएगा गाइस, हंड्रेड परसेंट आप, आपको अपना बनाएगा, ठीक है। तो देखिए गाइस, ये तो रही वो रीडिंग जो मैंने यहाँ से निकाल कर अभी आपको दिखाई है, ठीक है। किंग ऑफ सोर्ड्स थोड़े से स्वार्थ को दिखा रहा है, थोड़े से पत्थर दिल होने को दिखा रहा है। पत्थर दिल आप भी बने हो, पत्थर दिल आपके पर्सन भी बने हैं। बहुत ज़्यादा चीज़ों को सोचना, चीज़ों को समझना, है ना, फैसला लेने में दिक्कत होना, कठिनाई होना, दिल की बातों को दिल के अंदर ही रखना, है ना, मुँह पर लेकर नहीं आना, तो ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम्स की वजह से हो रही है। जो प्रॉब्लम्स या तो आपकी तरफ से आ रही है या इनकी तरफ से आ रही है, देख लेना किसकी तरफ से ये प्रॉब्लम्स है जो मैंने यहाँ पर आपको बताई है। पर ऊपर वाला खुद चाहता है कि आप दोनों एक हो जाओ, ऊपर वाला खुद चाहता है कि आप दोनों का मिलन हो, है ना। तो दूसरे लोग यहाँ पर कब तक जो है आप दोनों का अलग कर सकते हैं, जब ऊपर वाले ने ही कह दिया है कि मैंने तुम दोनों को जो है जीवन साथी बनाकर भेजा है।
समझ गए? तो गाइज अब चलिए बात करते हैं यूनिवर्स की तरफ से उन मैसेज के लिए जो ये हमें देना चाहते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स या फिर कुछ सोल्यूशन यहाँ से निकल कर आए ऑरेकल कार्ड से, ठीक है, देखते हैं। <clears throat> गिल्ट देख लीजिए, वही एनर्जी, वही एनर्जी, ये क्या हुआ, ये क्यों हुआ, ये कैसे हुआ। मैंने आपसे गाना सुनाया था ना, देखिए नाइन ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पर भी सर को पकड़ कर बैठना, पास्ट के एनर्जी में जो है बहुत ज़्यादा अपने आप को रिग्रेट में रखना, गिल्ट करना, है ना, बहुत ज़्यादा अपने आप को कोसना, वही सेम नंबर एट की एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है, गिल्ट। तो इस रिश्ते में ये हुआ है गाइस, कुछ तो ऐसा हुआ है जिसके वजह से बहुत ज़्यादा ब्लेम कर रहे हैं आप, अपने आप को दोष लगा रहे हो या आप अपने पार्टनर को दोष लगा रहे हो। आपके पार्टनर भी जो है हो सकता है कि कुछ चीज़ों के लिए आपको जिम्मेवार ठहरा रहे हैं या खुद को जिम्मेवार ठहरा रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा रिग्रेट है यहाँ पर, इस रिश्ते के टूटने का, इस रिश्ते के दूर होने का बहुत ज़्यादा गम है गाइज। यहाँ पर गम और कुछ चीज़ों को लेकर नहीं है, एक इंसान चला गया, प्यार चला गया, ज़िंदगी खामोश हो गई है, ज़िंदगी में कुछ बचा नहीं है, खुशियाँ नहीं है, मायूसी है, गम है, यही सारी चीज़ों को लेकर जो है गिल्ट यहाँ पर बहुत ज़्यादा चल रहा है गाइस, ठीक है। पहली एनर्जी ये निकल कर आई है, दूसरा देखते हैं क्या है। मोमेंट टू मोमेंट, यहाँ पर कहा जा रहा है कि जिंदगी को हर पल जियो, ठीक है गाइस। इस एनर्जी से अगर आप, इस एनर्जी में अगर आप हो, नींदें गवा कर बैठे हो, बेचैनी है, है ना, सो नहीं पा रहे, खाना नहीं खा पा रहे हैं, बीमार जैसा महसूस करते हो, डिप्रेशन जैसा अगर महसूस करते हो, कई कई रातों से जो है आप सो नहीं पाए हो, तो ईश्वर आपसे कह रहा है कि पहले इस गिल्ट से निकलो, इस तकलीफ से निकलो, अपने आप को कोसना बंद करो, अपने आप को गाली देना बंद करो, हर पल को जियो, हर जिंदगी के हर पल को आपको जीना है, खुश होकर आपको जीना है गाइस, ठीक है। क्योंकि जो आपके लिए लिखा गया है, जो आपका है वो आपका है, उसे कोई नहीं छीन सकता। पाइल नंबर टू, कोई भी ताकत इनको आपसे अलग नहीं करवा सकती। तो काहे का वरी करना है, काहे का स्ट्रेस लेना है, काहे की नींद की गोलियां खानी है, काहे को खुद को बीमार करना है, जब सब कुछ आपके लिए है, आपके, आपके ही हक में सा, सारी चीज़ें हैं, आपका पार्टनर आपका है, इनका प्यार आपका है, इनके साथ आपकी ज़िंदगी पूरी पड़ी हुई है, ये इंसान आपसे प्यार कर रहा है, है ना, बस एक्सप्रेशन यहाँ पर नहीं है। तो आपको भी जो है खुलकर जीना है, खुलकर मुस्कुराना है, खुलकर हंसना है गाइज। ज़िंदगी को इस, इस तरीके से बेवजह जाया नहीं जाने देना है, समझ रहे हो गाइज। तो ये ऊपर वाले का फैसला है, गाइडेंस है जिसे आपको फॉलो करना है। जल्द से जल्द इस इस गिल्ट वाली एनर्जी से प्लीज़ निकलो, प्लीज़ निकलो पाइल नंबर टू, ओके। और जो आने वाला जो ज़िंदगी है, जो सफ़र है, उसके लिए तैयार हो जाओ, खुश हो जाओ, खुश रखो अपने आप को, ठीक है। खाना स्टार्ट कर दो, खाना पीना स्टार्ट करो और रातों को आराम से सोना स्टार्ट करो, ठीक है। सब कुछ अच्छा होगा, everything will be all right, समझ रहे हो? तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो वीडियो पर क्या करना है, एक एक लाइक ठोकना है गाइज, शेयर एक एक करना है और सब्सक्राइब तो किया हुआ ही है, अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। इतना कहते हुए रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।